Ghanta G channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Ghanta G में। दोस्तों aaj ke video me हम बात करने वाले हैं बिजली कम्पनी की तरफ से आई है चार बड़ी अपडेट। वो अपडेट कौन-कौन सी है aaj ke video में बताएंगे। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा का आइकन दबा दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों फर्स्ट जो अपडेट है वो बिजली बिल को लेकर है और दूसरा जो अपडेट है वो आपको बिजली कम्पनी के से शिकायत, जैसे शिकायत करने जाते हैं और वहाँ पे आपकी सुनवाई नहीं होती है तो उसकी शिकायत आप जो कंपनी की शिकायत है वो कहाँ करेंगे उसके बारे में बताएंगे। और जो तीसरी अपडेट है वो आरआरएफ पंजीकरण और नियुक्ति को लेकर है। और चौथी अपडेट है बिजली से अगर कोई चोरी करता है तो उसका हम कंप्लेन कैसे करेंगे। तो चलिए बात करते हैं फर्स्ट अपडेट के बारे में जो बिजली से संबंधित है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, उपभोक्ता संख्या याद रखने की झंझट से मुक्ति पाएं, अपने रजिस्टर मोबाइल से seven six double six double zero double eight double three पर मिस कॉल कर उद्यंत बिजली बिल प्राप्त करें। जी हाँ दोस्तों, इस पर आप अगर मिस कॉल करते हैं तो रजिस्टर मोबाइल से तो आपको मैसेज के थ्रू आपको बिजली बिल मिल जाएगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं सेकंड अपडेट के बारे में। वैसे उपभोक्तागण जिनका शिकायत कंपनी के द्वारा निपटारा नहीं किया जाता वह अपनी शिकायत उपभोक्ता शिकायत निवारण फॉर्म मुजफ्फरपुर के email C G R F F M M U G at the rate Gmail dot com पर कर सकते हैं। और फ़ोन नंबर भी यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे फ़ोन नंबर आप लिख सकते हैं और पोस्टल के थ्रू भी आप पोस्ट ऑफिस के थ्रू भी आप कंप्लेन कर सकते हैं, जिसका एड्रेस आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और देखिए यहाँ पे कौन-कौन से कर सकते हैं, कौन-कौन ज़िले के आदमी कर सकते हैं। देखिए मुजफ्फरपुर के आदमी यहाँ पे कंप्लेन कर सकते हैं और छपरा, मोतिहारी, दरभंगा, समस्तीपुर के आदमी कर सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे पूर्णिया और सहरसा के लिए भी दिया हुआ है कंप्लेन नंबर और वहाँ पे कंप्लेन आपको जीमेल भी दिया हुआ है, आप वहाँ पे जीमेल करके आप उसको कंप्लेन कर सकते हैं जो पूर्णिया और सहरसा के व्यक्ति हैं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं अब तीसरे अपडेट के बारे में जो आरआरएफ नियुक्ति को लेकर है। तो देखिए यहाँ पे आवश्यक सूचना दी है, यह सूचित करना है कि आरआरएफ हेतु पंजीकरण एवं नियुक्ति हेतु किसी भी प्रकार की राशि देय नहीं है और ना ही राशि जमा करने से संबंधित कोई फ़ोन कॉल तथा मैसेज कंपनी के द्वारा किया गया है। अतः अनुरोध है कि राशि जमा करने से संबंधित फ़ोन कॉल एवं मैसेज पर ध्यान ना दें। अगर कोई आवेदनकर्ता फ़ोन कॉल एवं मैसेज के आधार पर किसी बैंक खाता अथवा पते पर राशि जमा करते हैं तो इसकी जिम्मेवारी NBPDCL और SBPDCL की नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों अब लास्ट और चौथे अपडेट के बारे में बात करते हैं। दोस्तों अगर आपके एरिया में कोई बिजली चोरी कर रहा है तो उसकी कंप्लेन आप व्हाट्सएप नंबर दे-, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कंपनी ने seven zero double three three five double five double five पे आप कंप्लेन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटा का आइकन जरूर दबा दीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।